एक्ता कपूर की नागिन सीरीज से टीवी की कई एक्ट्रिसेस को वो नम और शोहरत मिली जिसके लिए वो लंबे वक्त से महिनत कर रही थी नागिन सीरीज में पांच एक्ट्रिसेस को नागिन के रूप में भरपूज पसंद किया गया है जिन में मौनी रॉय, अदाखान, सुर्भी जयती, करिश्मा तन्ना और अनीता हसननदादी शामिल है लंबे वक्त से एक तक ही पांचो नागिन टीवी से दूर है ऐसे में आज हम आपको इस वीजियो में एक एक नागिन के बारे में बताने वाले हैं कि कौन इन दिनों कहां बिजी हैं और क्या-क्या काम कर रही है सबसे पहले बात करती हैं मौनी रॉय की वेल, मौनी रॉय ने नागिन सीरिस में शिवन्या का किरदार निभाकर खुब पॉपलेरिटी हासिल की मौनी नागिन शोग के बाद से टीवी से दूर ही है और बॉलिवूड में हाथ आजमा रही है हाला कि अब मौनी टीवी पर वापसी कर रही है और पहली बाद वो जज़ के रूप में नज़र आएंगी शोडान्स रियलिटी शोडान्स इंद्या डान्स लिटल मास्टर में मौनी टीवी पर लबे वक्त के बाद वापसी से खुश भी है और जल्दी वो इस शोड में बतौर जज़ सभी को एंटेटेन करने वाली है अदा खान टीवी पर आखरे बार अदा को साल 2020 में खत्रो के खिलाडी शो में देखा गया था जी हाँ अदा बेशक टीवी शोड में नज़र ना आ रही हैं लेकिन वो लगातार फोटो शूट्स करवा रही हैं अपने नए प्रोजेट के लिए शूटिंग भी कर रही हैं वही खबरे तो ये भी सामने आई थी कि अदा जल्धी शरत बलूत्रा के साथ रात्री की यात्री सीरीज के नए सीजन में नज़र आने वाली हैं सुर्भी जो थी नागिन द्री में बेला के बाद सुर्भी को किसी भी शो में लीड रोल में नहीं देखा गया बेशिक नागिन की बेला यानि की सुर्भी टीवी से दूर हो लेकिन उनके पास काम के कोई कमी नहीं कुश्वत पहले ही सुर्भी ने सोनम गुपता बेवफा है नाम की फिल्म से भी काफी धमाल मचाया था वही कबूल है 2.0 से भी वो काफी चाही रही वही म्यूजिक वीडियो में भी सुर्भी बराबर हाथ आजमा रही है वही सुर्भी के पास कई और नए OTT प्रोजेक्ट्स हैं जो आने वाली दिनों में रिलीज होंगे अनीता हसननदानी टीवी के नागिन विशाखा यानिकी अनीता इन दिनों कहां बिजी है ये उनकी फैंस अच्छे से जाते हैं बेटी आरव के जन्म के बास से अनीता फिलहाल मदरूड इंजॉई कर रही हैं और कुछ वक्त टीवी से दूर रहकर अपने बेटी की परवरिश ही करेंगी और फिरहाल अपनी फामली के साथ वो क्वालिटी टाइम बिताने में कोई मौका नहीं छोड़ रही और करिश्मा तन्ना नागिन रूही यानि की करिश्मा भी टीवी से दूर फिल्मों में एक्टिव हैं हाला कि इन दिनों करिश्मा अपने होने वाली पती वरून के साथ टाइम स्प्रेंट कर रही हैं करिश्मा पांच फरवरी को अपने बॉइफरंड वरून के साथ शादी करने वाली हैं और इन दिनों वो अपनी शादी की तमाम तयारियों में बिसी हैं